कोतवाली क्षेत्र से 30 वर्षीय महिला को अगवा कर दुष्कर्म मामले में 15 वर्षीय नाबालिग निरुद्ध सीओ सिटी राजेंद्र बुरडक की टीम ने की कार्यवाही। Churu के कोतवाली क्षेत्र में अपने डेरे में सोई 30 वर्षीय महिला को अगवा कर 9 दिनों तक सामूहिक दुष्कर्म के मामले में सीओ सिटी राजेंद्र बुरडक की टीम ने 15 साल के एक नाबालिग को निरुद्ध किया है। पुलिस ने आरोपी नाबालिग को सोमवार को किशोर न्याय बोर्ड के समक्ष पेश किया, जहां से उसे बाल संप्रेक्षण गृह भिजवा दिया गया है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक 30 वर्षीय महिला ने महिला थाने में 26 मई 2022 को मुकदमा दर्ज करवाया था कि रात को वह अपने घर में सोई थी, तभी रात करीब एक बजे उसके घर में नाबालिग आरोपी सहित छह लोग आए और नशीला पदार्थ सुंघाकर उसे कार में डालकर झुंझुनू जिले के गांव नहरड़ ले गए, जहां आरोपियों ने उसे डराया धमकाया, फिर उसे एक सुनसान जगह ले जाकर नाबालिग ने उसके साथ रेप किया। शोर मचाने पर आरोपियों ने उसे और उसके विकलांग भाई को जान से मारने की धमकी दी। आरोपियों ने महिला को वहां नौ दिनों तक बंधक बनाकर रखा और वारदात को अंजाम दिया। रिपोर्ट में बताया गया कि 25 मई की शाम को आरोपियों के चंगुल से किसी तरह निकलकर वह Churu भाग आई थी, जहां अपनी आपबीती अपने भाई को बताई।